अब ये सब समझने के बाद एक शब्द बड़ा महत्वपूर्ण है और वह है न्यायिक सक्रियता। न्यायिक सक्रियता क्या है? ये वर्तमान में बड़ा महत्वपूर्ण शब्द हो चला है। सक्रियता का अर्थ किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए जोरदार कार्रवाई करना, एक्टिविज्म, जैसे हम अंग्रेजी में कहें एक्टिविज्म, जुडिशियल एक्टिविज्म। और जैसा शब्द से स्पष्ट है, एक्टिव होना, जोरदार कार्रवाई करना किसी उद्देश्य को पाने के लिए, वह कहलाता है न्यायिक सक्रियता। उच्चतम न्यायालय उसने जनहित से जुड़े हुए मामलों पर न केवल अपनी राय दी है, बल्कि उसने सरकारी एजेंसियों को फटकारा भी है। सामान्य अर्थ में न्यायालय का अर्थ हम समझते हैं न्याय देना, और न्याय देने का मायने है निर्णय देना। लेकिन गत 30 वर्षों में दिनों दिन जुडिशियल एक्टिविज्म बढ़ता जा रहा है, अर्थात न्यायिक सक्रियता बढ़ती जा रही है। इस सक्रियता के परिणाम स्वरूप उच्चतम न्यायालय अपने सामान्य कार्यक्षेत्र से बाहर भी जा रहा है। और रही जनहित की बात, जनता से जुड़ी हुई बात, जनता के हित की बात, तो उन मुद्दों पर वह अपनी राय देने लगा। जबकि पहले राय देने का काम केवल उच्चतम न्यायालय केवल राष्ट्रपति के लिए करता था, परामर्श का काम केवल राष्ट्रपति के लिए। लेकिन यहाँ जुडिशियल एक्टिविज्म के तहत, न्यायिक सक्रियता के तहत दिनों दिन उच्चतम न्यायालय अपना कार्यक्षेत्र दायरा बढ़ा रहा है। और न केवल वो राय दे रहा है जनहित के मामले में, बल्कि जो सरकारी एजेंसियां हैं, चाहे वह सीबीआई हो, चाहे रॉ हो, ईडी हो, या इसके अलावा अन्य जो सरकारी एजेंसियां हैं, इनको फटकार भी लगाता है। न्यायिक सक्रियता के लिए आखिर क्या कारण है, ऐसा हो क्यों रहा है कि सुप्रीम कोर्ट अब फटकार लगा रहा है उन मामलों में भी जो उसकी परिधि में नहीं आते थे, या उन मामलों में भी जिस पर उसके पास सामने सुनवाई के लिए कोई बात नहीं आई है।
उसका मुख्य कारण है कि सरकार के जो दूसरे दो अंग हैं, कार्यपालिका और विधायिका। कार्यपालिका और विधायिका संभवतः कठोर निर्णय लेने में, संभवतः अप्रिय निर्णय लेने में विफल रहा है। इसके मायने ये हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने कई बार ऐसा देखा है कि उच्च पदों पर बैठे हुए धनाढ्य वर्ग के लोग, प्रभावशील वर्ग, राजनीतिक रूप से पहुँच रखने वाले वर्ग, उनसे सरोकार लेने वाले यदि कुछ मामले हों तो सुप्रीम कोर्ट ने पाया है ऐसे मामलों में विधायिका या कार्यपालिका सख्त निर्णय नहीं ले रही है, जिसका खामियाजा सामान्य जनता को भुगतना पड़ रहा है। सामान्य जनता के हित में आवाज़ उठाने के लिए कई बार सुप्रीम कोर्ट इसलिए विवश हुआ है और इसलिए वह एक्टिव हुआ है, वह एक तरीके से सक्रिय हुआ है और सामान्य जनता के पक्ष में मानो उसने कार्यपालिका या विधायिका को एक तरीके से यह कहते हुए फटकारा है कि आपके द्वारा कठोर निर्णय लिए जाने की ज़रूरत है जनता के हित में, आपके द्वारा कुछ ऐसे निर्णय लिए जाने की ज़रूरत है जो वैसे तो अप्रिय हैं, लेकिन जनहित में ज़्यादा फायदेमंद हैं। यदि मैं ऐसे उदाहरण की बात करूँ तो एक दो निर्णय जो बहुत प्रसिद्ध हुए थे, बड़े कठोर निर्णय थे, दोनों निर्णय श्रीमती इंदिरा गांधी के काल के हैं, जो जनहित में लिए गए बड़े कठोर निर्णय थे। पहला था बैंकों का राष्ट्रीयकरण, उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर की घटना, जब निजी बैंक हुआ करते थे और निजी बैंकों का मतलब इन बैंकों के मालिक बहुत धनी वर्ग के लोग हुआ करते थे, बहुत धनी लोग हुआ करते, उनको नाराज करके बैंकों को अपने अपने हाथ में लेने का बहुत कड़ुआ निर्णय श्रीमती इंदिरा गांधी ने लिया था जनहित में। और उसी प्रकार प्रिवी पर्स वाली एक घटना थी जिसमें राजा महाराजाओं को दिए जाने वाला जो भत्ता था उसे इंदिरा गांधी सरकार ने रोक दिया था। ये दोनों कड़ुए निर्णय थे लेकिन जनहित में थे। बाद में न्यायपालिका ने या सर्वोच्च न्यायालय ने ऐसा पाया कि ऐसे कड़ुए निर्णय लेने के लिए ताकत की कमी है शायद शासन में, और इसलिए उसको फटकार लगाने की जब तक जरूरत पड़ी है। इसी तरह जनहित याचिकाएँ जनहित याचिका की बात करें तो बहुत से ऐसे मामले आए हैं जो पीआईएल जिसे हम संक्षिप्त में कहते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये जनहित याचिकाएँ किसी एक व्यक्ति विशेष के हित के लिए नहीं होती, बल्कि सामान्य जनता के लिए लगाई जाती हैं। जनहित याचिका की मुकदमेबाजी ने गरीबों को, बंधुआ मजदूरों को, कैदियों को, समाज के कमज़ोर वर्ग के लोगों को काफ़ी मदद की है। जैसा कि शब्द से स्पष्ट है, जनहित याचिका अर्थात कोर्ट में एक आवेदन जनता के हित में, किसी एक व्यक्ति विशेष के हित के लिए नहीं है ये। किसी तरह के विवाद को लेकर दो पक्षों के बीच में नहीं है ये, बल्कि अधिकतर मामले में एक पक्ष जो होता है वह पक्ष रहता है जो सामान्यतः जिसकी ओर सरकार है, और दूसरा पक्ष जो होता है जो सरकार के या उनके आदमियों से होने वाले कार्य के परिणाम स्वरूप उस पर दुष्प्रभाव पड़ रहा हो। इसीलिए जनहित याचिका सामान्यतया समाज के निम्न वर्गों को लेकर होती है, चाहे वो दलित हों, चाहे मजदूर हों, कैदी हों, आदि आदि। यदि हम कुछ प्रारंभिक जनहित याचिकाओं की बात करें तो उसकी शुरुआत हम देख सकते हैं लगभग 1970 के दशक में। जैसा मैंने पूर्व में कहा कि गत 30-40 वर्षों में जनहित याचिकाओं का एक तरीके से अंबार लगा, बाढ़ आई। जैसे जैसे जागरूकता बढ़ी वैसे वैसे जनहित याचिकाओं की संख्या भी बढ़ती गई और कोर्ट का जो एक्टिविस्ट रवैया है वह भी बढ़ा। 1979 की एक घटना की ओर हम जाएं, जब एक समाचार पत्र में बिहार के कुछ विचाराधीन कैदियों को लेकर कुछ खबर छपी। वे लोग अपराधी नहीं घोषित हुए थे, विचाराधीन कैदी अर्थात जिन पर अभी कोर्ट में मामला चल ही रहा था, उनको लेकर अखबार में कुछ खबर छपी। बिहार की जेलों में कैदियों के साथ कैसा व्यवहार हो रहा है, काफ़ी लंबी अवधि से उन्हें अकारण ही बंद रखा जा रहा है, जिन अपराधों के लिए उन्हें गिरफ्तार कर किया गया उस अपराधों के लिए यदि उन्हें सजा हो जाती तो वो कब के छूट चुके होते। लेकिन जो सजा है उससे ज़्यादा वो जेल में समय काट चुके थे और विचाराधीन कैदी जैसे जेल में ही पड़े हुए थे। ये अमानवीय था, जिसको लेकर कुछ लोगों में विचार विमर्श हुआ और इस खबर को आधार बनाकर एक वकील ने एक याचिका दायर की, कोर्ट में एक याचिका। मामला सर्वोच्च न्यायालय तक गया। ये अपनी तरह की पहली जनहित याचिका थी बिहार के कैदियों को लेकर। और कैसे कैदी, विचार ही, विचाराधीन कैदी जो सजा याफ्ता यदि होते भी तो भी अपनी सजा कब की काट चुके होते। इस मुकदमे को हुसैन आरा खातून बनाम बिहार सरकार के नाम से जाना गया। हुसैन आरा खातून बनाम बिहार सरकार। जैसा मैंने कहा, एक पक्ष सामान्यतया सरकार रहती है या सरकार से जुड़े हुए उनके नुमाइंदे रहते हैं, जिनके खिलाफ कमजोर वर्ग की आवाज उठाते हुए कोई कोर्ट में याचिका करता है, वही जनहित याचिका कहलाती है। दूसरा उदाहरण है 1980 में तिहाड़ जेल। तिहाड़ जेल के एक बंदी ने सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को एक चिट्ठी लिखी। बंदी ने जो चिट्ठी लिखी और जिस न्यायाधीश को संबोधित किया सर्वोच्च न्यायालय के, उनका नाम था श्री कृष्णा अय्यर, बहुत प्रसिद्ध न्यायाधीश। उस चिट्ठी में बंदी ने बंदियों को दी जाने वाली यातनाओं का बड़ा विस्तृत विवरण किया था। शारीरिक यातनाओं को लेके काफी कुछ लिखा था। न्यायाधीश उस चिट्ठी को पढ़ते हैं और उस चिट्ठी को ही वो एक याचिका मान लेते हैं। यद्यपि बाद में न्यायालय ने पत्रों को याचिका के रूप में स्वीकार करने से मना कर दिया, पत्रों को याचिका के रूप में स्वीकार करने की जो एक प्रथा चल पड़ी थी उसे समाप्त कर दिया, लेकिन ये वाला जो मुकदमा था जो श्री कृष्णा अय्यर ने जिसे याचिका के रूप में लिया, यह सुनील बत्रा बनाम दिल्ली सरकार 1980 के नाम से प्रसिद्ध हुआ।
प्रश्न ये उठता है कि पत्र के माध्यम से जो ध्यान आकर्षित किया गया था माननीय न्यायाधीश का, उसके बाद ऐसे कई पत्र और आए होंगे। एक समय ऐसा है जब ऐसे पत्रों का अंबार लग गया और पूरे देश से विभिन्न क्षेत्रों से इस तरह के पत्र आने लगे जिसमें न्यायालय से अनुरोध किया गया था कि वे इन मुद्दों को देखें, संबंधित मुद्दों को। तो प्रारंभ में तो कुछ पत्रों को याचिका के रूप में स्वीकार किया गया, लेकिन बाद में इसकी बढ़ती संख्या और इसके दुरुपयोग की संभावनाओं को देखते हुए इस प्रथा को समाप्त कर दिया गया। लेकिन तब तक काफ़ी कुछ पानी बह चुका था। एक्टिविज्म अपनी चरम सीमा पे आ गया था। ये जो मुकदमा है तिहाड़ वाला, जिसे सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन के नाम से जो प्रसिद्ध हुआ, ये अपने तरीके से पत्र के माध्यम से जनहित याचिका बनने का पहला उदाहरण था। जनहित याचिका जो है, उसने मुकदमेबाजी के मामले में हमारे अधिकारों को बढ़ाया है। देखिए, ये आखिर जो मैंने दो उदाहरण दिए, ये अधिकारों के उपयोग से ही तो संबंधित थे। कैदियों पर जो अत्याचार किया जा रहा था, कैदियों पर जो हिंसा की जा रही थी, वह गैर कानूनी थी। कैदियों के भी अपने अधिकार होते हैं। मजदूर तो होंगे, लेकिन मजदूरों के भी अपने अधिकार होते हैं। दलित हैं, लेकिन दलितों के भी अपने अधिकार होते हैं। और समानता के अधिकार के तहत उन्हें तो वे सारे अधिकार मिले हैं जो अन्य वर्ग को मिले हैं। पर ऐसा जब नहीं होता है, तब जनहित की बात सामने आती है। समाचार पत्र, मीडिया, इनके माध्यम से जब खबरें बढ़ती हैं, पहुंचती हैं, तब फिर जो जिसको हम कहते हैं सक्रियता बढ़ती है। जनहित की मुकदमेबाजी ने ही हमारे अधिकारों के क्षेत्र को और बढ़ाया। स्वच्छ हवा, प्रदूषण रहित नदी, ये भी हमारे अधिकार हो गया। स्वच्छ हवा मिलने का अधिकार, प्रदूषण रहित नदी मिलने का अधिकार, ये हमारे अधिकारों के बढ़ते हुए दायरे का परिचायक है।
और इसलिए कहा जा सकता है कि एक्टिविज्म ने, सक्रियता ने, न्यायिक सक्रियता ने समाज में चैतन्यता लाई है और हमारे इन अधिकारों को संरक्षण भी दिया है। एक और जहाँ न्यायिक सक्रियता के फायदे हम देख रहे हैं, वहीं इसको लेकर कुछ आलोचनाएँ भी होती हैं। आलोचनाओं का आधार क्या? पहला, जनहित याचिकाओं के कारण न्यायालयों का कार्यभार बहुत बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि अब बड़ी सरलता से लोग न्यायालय तक जाकर अपनी शिकायत दर्ज करने लगे। यद्यपि भार बढ़ना स्वयं में कोई बुराई नहीं है, लेकिन परिणाम स्वरूप इसका यह हुआ कि न्यायालय के अन्य कार्य प्रभावित होने लगे। दूसरा आलोचना का आधार है कि विधायिका और कार्यपालिका का काम न्यायालय नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी जैसा हमने देखा कि जनहित में की गई मुकदमेबाजी में गरीबों को, महिलाओं को, बंधुआ मजदूरों को न्यायालय को संरक्षण देते हुए न्यायालय ने कार्यपालिका विधायिका को फटकार लगाई है और ऐसा करते हुए उसने इन ऐसे लोगों को न्याय दिया है। तो कहा जा सकता है कि आलोचना का एक आधार जहां बढ़ता हुआ कार्यभार है, वहीं दूसरा कारण केवल यही कि विधायिका और कार्यपालिका के काम में अब न्यायपालिका दखल देने लगी, ऐसी अनुभूति होती है। लेकिन इससे निश्चित रूप से कोई दो मत नहीं कि इससे समाज के निम्न तबके के लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ है, न्याय मिला है। हमने सकारात्मक पहलुओं को तो समझा, अब नकारात्मक पहलू क्या हैं? पहला, न्यायालयों पर कार्य बोझ में बढ़ोतरी हुई है, जो उनका काम है वो काफ़ी बढ़ गया है। दूसरा, इस न्यायिक सक्रियता के नकारात्मक पहलू की बात करते समय जो दूसरा बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है वह है न्यायिक सक्रियता के विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के कार्यों के बीच जो अंतर है वह धुंधला हो गया है। जो क्लैरिटी है, जो स्पष्टता थी, उसमें थोड़ा धुंधलापन आ गया है। और उसका कारण क्या है कि न्यायपालिका को जब तब कार्यपालिका और विधायिका के कामों में दखल देना पड़ रहा है, जो न्यायिक सक्रियता का एक नकारात्मक पहलू हो जाता है। तीसरा नकारात्मक पहलू है न्यायपालिका जो है या न्यायालय, कई बार देखा गया है ऐसी समस्याओं में उलझ गया है, ऐसे मामलों में उलझ गया है जिसका सरोकार उससे नहीं है। वास्तव में वे मामले न्यायपालिका के कार्यक्षेत्र के हैं और इस प्रकार कार्यपालिका को जो चीज़ें हल करनी चाहिए थी, अब न्यायपालिका उसमें जाता हुआ, घुसता हुआ नजर आ रहा है और इस प्रकार उसका कार्य बोझ भी बढ़ रहा है। तीनों अंगों के बीच की स्पष्टता में भी धुंधलापन आ गया है, आदि आदि। जैसे उदाहरण के लिए वायु और ध्वनि प्रदूषण दूर करना, भ्रष्टाचार आदि पर लगाम लगाना, ये कार्यपालिका के क्षेत्र हैं। पर देखा जा रहा है कि न्यायपालिका को, न्यायालय को ऐसे मामलों में बार-बार स्वयमेव दखल देना पड़ रहा है। न्यायिक पुनरावलोकन को हम कुछ इस तरह भी समझ सकते हैं, उसके अर्थ को, जैसा कि पुनरावलोकन शब्द बताता है, सर्वोच्च न्यायालय किसी भी कानून की संवैधानिकता की जांच कर सकता है। कानून की संवैधानिकता, यह कितना संवैधानिक है इसकी जांच कर सकता है, और यदि वह संविधान के प्रावधानों के विपरीत लगा तो न्यायालय उसे गैर संवैधानिक घोषित कर सकता है। यह उसके न्यायिक पुनरावलोकन के विशेषाधिकार के तहत उसका अधिकार आता है। <clears throat> दो मामलों में, जिसमें एक मूल अधिकार है और दूसरा संघीय संबंधों के मामले में, वहां पर कुछ इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि मूल अधिकारों में अधिकारों की रक्षा उसके दायरे में है और संघीय संबंधों के मामले में शक्ति के विभाजन की घोषणा की रक्षा, ये न्यायिक पुनरावलोकन के तहत सुप्रीम कोर्ट का विशेषाधिकार है। तो इस प्रकार एक्टिविज्म या न्यायिक सक्रियता, इसकी राजनीतिक व्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, खासकर सकारात्मक प्रभाव, उसकी बात करें तो वह राजनीतिक व्यवस्था को लोकतांत्रिक बना रहा है। पहला पहला सकारात्मक पहलू या प्रभाव एक्टिविज्म का वह है लोकतांत्रिक बनाने में मदद कर रहा है न्याय व्यवस्था को। दूसरा, कार्यपालिका जो है वो उत्तरदायी होने के लिए बाध्य हुई है। न्यायपालिका की पैनी नज़र के कारण कार्यपालिका सजग रहती है और सजगता का <clears throat> पैमाना ये कि वह किस हद तक उत्तरदायी अपने को मानती है। तो देखा जा रहा है कि जब से ये न्यायिक सक्रियता के उदाहरण सामने आ रहे हैं, तब से कार्यपालिका ज़्यादा से ज़्यादा उत्तरदायी होने के लिए बाध्य हुई है। तीसरा, चुनाव प्रणाली को भी और ज़्यादा मुक्त कर दिया गया है, निष्पक्ष करने का प्रयास किया गया है, क्योंकि न्यायपालिका सजग है। विभिन्न पहलुओं, बिंदुओं को लेकर चुनाव के वह बारंबार सवाल खड़े करती है और इस प्रकार ये सुनिश्चित करती है कि संबंधित जो ढांचा है चुनाव का, वह निष्पक्ष रहे, पारदर्शी रहे। अंतिम बिंदु जो सकारात्मक है वह है न्यायपालिका ने चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों को जो अपनी संपत्ति, आय, योग्यता आदि के संबंध में विस्तृत ब्यौरा देने के लिए विवश किया है, वह एक लोकतांत्रिक व्यवस्था का बहुत महत्वपूर्ण कदम है। तो न्यायपालिका की यदि बात करें तो उसका संबंध अधिकारों से कैसे है, उसे हम कुछ <clears throat> किस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं। संविधान जो है, हमारा संविधान दो ऐसे विधियों का या दो ऐसे तरीकों का वर्णन करता है जिसे न्यायपालिका में अधिकारों की रक्षा के संबंध में देखा जा सकता है। और वे दो तरीके कौन से हैं जिनका पूर्व में जिक्र किया गया है। पहला, रिट के द्वारा, रिट की शक्ति का उपयोग करते हुए, और दूसरा, किसी कानून को गैर संवैधानिक घोषित करने की शक्ति जो उसको मिली हुई है, वह भी ये सुनिश्चित करती है कि न्यायपालिका अधिकारों की रक्षा करे। पांचों प्रकार के जो रिट हैं, ये पांचों रिटों का संबंध अधिकार से है और मौलिक अधिकारों का संरक्षण करना या संविधान की व्याख्या के समय सुनिश्चित करना कि उसकी उचित व्याख्या हो, यह न्यायपालिका के अधिकारों के संबंध के साथ इसे जोड़ के देखा जा सकता है। जो गैर कानूनी घोषित करने का जो अधिकार है, वो उस अधिकार को हम पुनरावलोकन के तहत भी समझ सकते हैं। न्यायिक पुनरावलोकन यह वही अधिकार है जिसमें कानून को वह गैर संवैधानिक घोषित कर सकता है।